Hi guys, welcome back to ILM Academy and today in this video we are starting a new chapter uh, जिसका नाम है Sets. ठीक है, तो Sets हम आज नया चैप्टर शुरू करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल Sets में जो Sets बेसिकली होती क्या चीज़ है, वैसे तो आप uh, को अगर ए, एक बॉक्स के अंदर चार बॉल्स दी हुई हैं और वो बॉक्स बंद है तो जी वो बॉल्स का सेट जो है वो आपका बॉक्स के अंदर पड़ा हुआ है। ये इस तरह करके एक जैसी चीज़ों को ज़्यादा सारी चीज़ें होती हैं तो आप उनको उनका सेट कह देते हो। मगर यहाँ पर मैथ्स में सेट सेट जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। फ़र्ज़ करो कि यार वो अगर आपको आ, मैं आपको वॉवल्स की एग्जांपल लेके बताऊंगा, वॉवल्स की, ठीक है। आ, अब इसके अंदर क्या होता है कि वॉवल्स में ना आपके लाइक वो कहता है कि ए जो है ना is the set of vowels, ठीक है। वो कहते हैं कि ए वॉवल्स का सेट है, ठीक है। अब आपने इसके अंदर ये देखना है कि मतलब ए का जो सेट है, ए, मतलब ए उसने नाम दे दिया वॉवल्स के सेट को, तो आप क्या, अगर आप मैथमेटिकल टर्म में लिखोगे तो आप क्या लिखोगे, ए is equals to, फिर आप ब्रैकेट लगाओगे और फिर लिखोगे ए ई आई ओ यू, यही होते हैं ना वॉवल्स। ये लिख दोगे कि जी ए जो था ना उसके सेट के अंदर सारे वॉवल्स थे। अभी जो आपने अंदर वॉवल्स लिखे हैं ना, ठीक है, ये जितने भी हैं ए के सेट में, ये है एक पूरा सेट, ठीक है, ए ई आई ओ यू। अच्छा, अब इस सेट में आपने अगर वो कहता है ना कि अब इसमें एक और चीज़ होती है कि आपने ये बताना होता है कि ए का एलिमेंट कौन सा है, ठीक है। तो देखो ए जो आपका ई है, ठीक है, ए ई आई ओ यू में से अगर मैं ई उठाता हूँ तो ई भी आपका एलिमेंट है। अब एलिमेंट का साइन कुछ इस तरह करके लगता है, अभी मैं आपको क्वेश्चन में भी दिखाऊंगा। E is the element of A, मतलब कि ई जो है वो ए के सेट में ही पड़ा हुआ है, ठीक है। आई भी जो है is the element of A, तो ये ई जो, अब इसमें अगर वो कहता है ना कि बी, तो बी जो है वो ए के सेट में नहीं है, इसलिए B is not element of A. E ऐसे छोटा सा बना के और उसको आप क्रॉस कर दोगे, ठीक है। बाकी चीज़ें जो है वो आगे आगे आपको क्वेश्चंस के अंदर क्लियर होती जाएंगी। अब देखियो अपना फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, ठीक है।
तो वो कहता है कि अब B is the set of positive B is the set of odd positive integers अच्छा इंटीजर्स कहते हैं नंबर्स को कोई भी नंबर ठीक है? तो B is the set of odd positive अब ऑड नंबर्स वो होते हैं जैसे थ्री हो गया फाइव हो गया सेवन हो गया, ठीक है? जो मतलब एक से ज़्यादा टेबल पर डिविजिबल ना हो, ठीक है? तो उसमें क्या होता है कि B is the set of odd positive integers less than eleven ठीक है? अब इलेवन से नीचे नीचे जितने भी ऑड पॉजिटिव नंबर हैं, वो सब बी के ही सेट में आएँगे। तो हम बी के सेट में इज इक्वल्स टू लिख लेते हैं जी। देखो वन आएगा वन सिर्फ़ अपने टेबल पे डिवाइड होता है। उसके बाद थ्री आएगा, ठीक है? फाइव आएगा सेवन आएगा नाइन आएगा। नाइन के बाद अगला इलेवन है, मगर हम इलेवन लिख नहीं सकते क्योंकि उसने बोला लेस देन इलेवन। तो ए पार्ट तो समझो हमने वैसे ही यहाँ पे सॉल्व कर लिया कि जिसमें वो कहता है कि इसके एलिमेंट्स को लिस्ट करें। बी के सेट में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको लिखें। तो मैंने ये ये ब्रैकेट्स में बी का सेट बनाया और उसके अंदर ये one three five seven nine ये इसके एलिमेंट्स लिख दिए। अब आप इस क्वेश्चन में गौर कर रहे होंगे छोटे छोटे ई लिखे हुए हैं। ये एलिमेंट्स के साइन है, ठीक है? कि अब वो कहता है कि state whether each of the following statement is true या नहीं। अच्छा वो कहता है, पहली स्टेटमेंट में वो कह रहा है कि वेदर जो आपका वन है, ठीक है, जो आपका वन है, वो बी का एलिमेंट है या नहीं? तो यार ये तो ट्रू है, वन बी के ही बी का ही एलिमेंट है बी के ही सेट में से निकला है, ठीक है। अच्छा सेकंड नंबर पे वो कहता है फोर जो है, वो बी का एलिमेंट है या नहीं? वो सॉरी वो कहता है बी का एलिमेंट नहीं है, ठीक है। तो ये भी ट्रू है कि हाँ यार फोर बी का एलिमेंट नहीं है। थर्ड पार्ट में वो कहता है कि ज़ीरो जो है वो बी का एलिमेंट है, तो ये चीज़ फॉल्स है। इस पर आप फॉल्स करोगे क्योंकि यार ज़ीरो है ही नहीं बी का एलिमेंट। हाँ और तीसरा वो कहता है कि इलेवन जो है वो बी का एलिमेंट नहीं है, ठीक है, तो ये भी आपका ट्रू है क्योंकि इलेवन सेट में ही नहीं है, ठीक है। ये हुआ हमारा पहला क्वेश्चन। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा अगले क्वेश्चन में वो हमें जो है अब थोड़ा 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 आहिस्ता आहिस्ता मैं डिफ़िकल्टी की तरफ इसमें जाता जाऊंगा, ठीक है। अच्छा वो कहता है कि state the number of elements, ठीक है। अब एलिमेंट्स नहीं बताने, अब एलिमेंट्स के नंबर बताने हैं कि कितने एलिमेंट। जैसे अब नंबर की मैं आपको एग्जांपल ले लेता हूँ कि जैसे अगर वो कहते हैं ना कि जैसे मैं आपको ऊपर एग्जांपल दे रहा था कि ए जो है वो एलिमेंट ए के जो एलिमेंट्स हैं वो सारे वाउल्स हैं, ठीक है? तो वो आपका क्या होगा? ए ई आई ओ यू ठीक है? तो अब अगर वो कहते हैं ना कि ए के एलिमेंट्स मत बताओ, एलिमेंट्स के नंबर बताओ, तो आपने सिंपली इनको काउंट कर लेना है। ये one two three four five है तो आपने सिर्फ इतना लिख देना है A is equals to five, ठीक है? ये एलिमेंट्स के नंबर है, ठीक है? इसी तरह हमने इस क्वेश्चन में एलिमेंट्स नहीं बताने, एलिमेंट्स के नंबर बताने। तो state the number of elements in each of the following sets. अच्छा, ए पार्ट देख लेते हैं जी, वो कहता है कि मंथ्स इन the year, तो वो आपको पता है ट्वेल्व होते हैं, ठीक है, ट्वेल्व इसका आ गया। Odd number between ten and twenty six, अब टेन और ट्वेंटी सिक्स में कितने ऑड नंबर आते हैं वो नहीं लिखने, बल्कि उनको गिन के लिखना है कि कितने आते हैं। तो एट ऑड नंबर्स आते हैं, ठीक है, जिसमें आप खुद देख लो, एक एक हो गया आपका इलेवन, एक हो गया थर्टीन, टू हो गए, ठीक है, फिर उसके बाद फोर्टीन भी दो पे डिविजिबल है, फिफ्टीन भी, सिक्सटीन भी है, तो सेवनटीन आपका थर्ड है, और नाइनटीन आपका फोर्थ हो गया, और ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन आपका फिफ्थ हो गया, ठीक है, नहीं ट्वेंटी वन भी नहीं, ट्वेंटी वन भी दो पे डिविजिबल है, ट्वेंटी थ्री आपका फिफ्थ हो गया, और इसी तरह ट्वेंटी फोर, इस तरह करके जो है आप ऑड नंबर्स को इधर से टेन से ऊपर ऊपर जितने भी हैं आप काउंट कर कर करके तो अपना मतलब उस तरह भी गिन सकते हो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद वो कहता है कि यार सी पार्ट में वो मैं कहता है कि pupil in your class who are taller than you, तो ये कोई भी रैंडम नंबर आप लिख सकते हो कि यार जितने भी आपसे लंबे हैं, थ्री लंबे हैं तो तीन लिख दो, चार लंबे हैं आपसे तो चार लिख दो, ठीक है। अच्छा, डी में वो कहता है colours in your school flag, ये भी अब वो आपकी चॉइस है कि हाँ यार आपके स्कूल फ्लैग में अगर एक कलर है तो आप एक लिख दो, ठीक है। अच्छा, ई पार्ट में वो कहता है कलर्स ऑफ अ रेनबो, अब ये रेनबो के जो कलर्स हैं उनके आपने नंबर लिखने हैं, यार सेवन कलर्स हैं तो हम सेवन लिख देंगे, ठीक है। आगे हम आ जाते हैं एफ में, वो कहता है होरोस्कोप साइंस कितने होते हैं, तो वो आप नेट पे भी देख सकते हो, इंटरनेट पे, वो ट्वेल्व होते हैं, ठीक है। ये था आपका सेकंड क्वेश्चन। अच्छा, उसके बाद आ जाओ थर्ड क्वेश्चन के ऊपर, आहिस्ता आहिस्ता ये अब आपको डिफ़िकल्टी की तरफ लेके जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब आ जाओ थर्ड क्वेश्चन के, जिसके अंदर वो कहते हैं कि लिस्ट ऑल द एलिमेंट्स, ठीक है, in each of the following sets in set notation. अब वो कहता है कि ये पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी है, ठीक है, ये ये क्वेश्चन का हिस्सा थोड़ा सा आपको तंग करेगा।
अच्छा इसके अंदर वो कहता है कि हमने एलिमेंट्स लिखने हैं, मगर उसने जिस तरह की स्टेटमेंट्स दी हुई है ना, वो आप देखो, वो कहता है एक्स रेशियो एक्स, मतलब वो कहता है कि ए के अंदर जो एलिमेंट्स हैं ना वो क्या है, x ratio x is a positive integer between one and ten, ठीक है। अब positive integer between one and ten, ठीक है। अब इसमें आप क्या करोगे कि वो कह रहा है कि ए के सेट में जो है ना वो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं बिटवीन वन एंड टेन, एक और दस के दरमियान में। तो आप सबसे पहले तो वन छोड़ दोगे, A is equals to one छोड़ के बाकी सारे लिख दोगे, two three four five six seven eight और नाइन, टेन भी नहीं लिखना क्योंकि बिटवीन वन एंड टेन है, एक और दस के बीच में जितने भी नंबर आएंगे वो ए के सेट में काउंट होंगे, ठीक है। उसके बाद आप बी पार्ट देख लो तो वह कहता है x ratio x is negative integers between minus ten and minus one, ठीक है। अब जो नेगेटिव इंटीजर्स है ना वो आपको चाहे अगर वो बिटवीन भी कह रहा है ना तो आपको पूरे लिखने पड़ेंगे, ठीक है। लाइक आपको माइनस टेन से ही शुरू करना पड़ेगा, माइनस टेन, ठीक है, फिर माइनस नाइन, फिर माइनस एट, फिर माइनस सेवन, फिर माइनस सिक्स, फिर इसी तरह माइनस फाइव, माइनस फोर और फोर से लेके ऑनवर्ड माइनस वन तक, ठीक है। तो पॉजिटिव में आप बिटवीन वन एंड टेन में आप वन पहला डिजिट और लास्ट डिजिट नहीं लिखोगे, मगर अगर आपको वही फिगर्स नेगेटिव में दी जाती है तो आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है, पूरे लिखने पड़ेंगे। अच्छा, सी में वो कहता है कि x, x ratio x is positive even integers such that minus two. अब यहाँ पे ये जो माइनस टू और एक ये इस तरह का मुंह बना हुआ है और एक्स, ठीक है, एक्स बीच में लिखा हुआ है और एक इस तरह का इस साइन बना हुआ है और ट्वेल्व लिखा हुआ है। इसका मतलब होता है कि आपके जो इवन नंबर्स होंगे वो टू से बड़े होंगे, माइनस टू से। देखो माइनस टू की तरफ इसका मुंह बंद है और एक्स की तरफ इसका देख लो मुंह ओपन है, ठीक है। तो अब क्या सिस्टम होगा कि माइनस टू से बड़े होंगे और माइनस ट्वेल्व से छोटे और या ट्वेल्व के इक्वल होंगे, ठीक है। ट्वेल्व से छोटा इसलिए क्योंकि देखो एक्स की तरफ मुंह बंद है और ट्वेल्व की तरफ खुला हुआ है, तो मतलब कि ट्वेल्व से छोटे, और ये जो नीचे एक लाइन इन्होंने लगाई हुई है इसका मतलब होता है इक्वल साइन, या ट्वेल्व से छोटा या ट्वेल्व जितना, ठीक है। मतलब अब हमें सी के सेट में वो इवन नंबर लिखने हैं जो माइनस टू से बड़े हों और या तो ट्वेल्व, अगर ट्वेल्व है तो ट्वेल्व को भी लिख दोगे, वरना उससे नीचे नीचे जितने भी हैं, ठीक है। तो माइनस टू से अब बड़ा कौन सा हमारे पास ऑड नंबर आता है, टू, और इवन नंबर आता है टू, ठीक है। टू के बाद फोर आता है, फोर के बाद सिक्स आता है, सिक्स एट आता है। ये वो नंबर्स हैं जो एक से ज़्यादा नंबर पे डिवाइड होने चाहिए, ठीक है। एट के बाद टेन आता है, टेन के बाद आपके पास अब ट्वेल्व, ट्वेल्व भी लिखोगे क्योंकि उसने बोला था अगर ट्वेल्व इक्वल टू ट्वेल्व, तो अगर ट्वेल्व भी है ऑड नंबर तो ट्वेल्व को भी आप लिख सकते हो। अच्छा, उसके बाद आप डी पार्ट पे आ जाए तो वो कहता है कि D is the set of vowels in the word happy, ठीक है। अब हैप्पी हमारे पास एक वर्ड है, ठीक है, मगर इसमें हमने सिर्फ वाउल्स ढूंढने और डी के सेट में वो लिखने हैं। तो डी के सेट में एक ही वाउल है हैप्पी के अंदर ए, तो हम ए सिर्फ डी के सेट में लिखेंगे, ठीक है। इस तरह करके आपने जो है ये सॉल्व करना है। अब आगे आ जाओ आप अपने क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर, ठीक है, तो इसको भी देख लो। अच्छा, इसके अंदर वो कहता है कि लिस्ट द एलिमेंट्स। अब यहाँ पे एलिमेंट्स के नंबर नहीं लिखने, यहाँ पे एलिमेंट्स लिखने हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब वो कहता है कि vowels in the word mathematics, ठीक है। अब ए पार्ट में वो कहता है कि मैथमेटिक्स के अंदर जितने भी वाउल्स हैं वो आपने एक सेट के अंदर लिखने हैं, ठीक है। तो यार मैथमेटिक्स में आपके पास पहला जो है एम के बाद ए है, ठीक है, उसके बाद टी एच भी आपके नहीं है, उसके बाद ई है आपका, ठीक है, फिर एम और ए, ठीक है। तो एक दफ़ा जब आपने ए लिख दिया तो दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। टी और फिर आई, आई सी, ठीक है, और ये आपका इस तरह ए ई आई, तीन आपके वाउल्स जो हैं वो ए पार्ट में आपके मैथमेटिक्स जो वर्ड है उसके अंदर आएंगे। अच्छा, बी पार्ट में वो कहते हैं सेवन कलर्स ऑफ रेनबो, तो आपने सेट के अंदर सेवन के सेवन कलर्स लिख देने हैं, ठीक है। जैसे आपका रेड होता है, ठीक है, उसके बाद आपका ऑरेंज होता है और ग्रीन होता है, ठीक है, और उसके बाद आपका येलो होता है, ठीक है, और ब्लू होता है, इंडिगो एंड वॉयलेट, ठीक हो गया। ये आपके सेवन कलर्स हो गए। ये सी पार्ट में वो आपको कहता है कि multiple, multiples of nine which are less than fifty. Multiples of nine का मतलब ये होता है कि नाइन के टेबल के अंदर जितने भी नंबर आ रहे हैं ना फिफ्टी से कम, जो भी, अ, मतलब जहाँ तक नंबर्स जो हैं वो फिफ्टी से कम तक आ रहे हैं, जैसे, अ, लास्ट नंबर आप देखो तो आपके पास देखो लास्ट नंबर आपके पास 45 आता है। 45 से ऊपर आप नाइन के मल्टीपल्स नहीं लिख सकते। तो 50 से नीचे नीचे जितने नाइन के मल्टीपल्स है ना, नाइन के टेबल में 50 से नीचे जितने नंबर आ रहे हैं सारे लिख दो। देखो पहला तो आपके पास नाइन ही आ जाता है, ठीक है, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन टू ज़ार एटीन, ठीक है, ये दूसरा मल्टीपल हो गया। नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स, ठीक है। अब नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव, अब फोर्टी फाइव से आगे नहीं जाना क्योंकि आगे जो है ना फिफ्टी फोर हो जाता है और फिफ्टी फोर हमें फिफ्टी से बड़े नहीं लिखने मल्टीपल्स, इसलिए बस यहीं तक लिखना है Sets, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आ जाता है colours in your school flag, ठीक है। अब आपकी स्कूल फ्लैग के अंदर जो कलर्स हैं वो लिखने हैं, ठीक है। वो फिर वही चीज़ है कि यार अब ये वो आंसर है कि आप खुद ही दोगे, ठीक है। उसके बाद ये even numbers which are between ten and twenty three. अब इवन नंबर आपने बिटवीन टेन एंड ट्वेंटी थ्री लिखना है तो टेन तो आप लिख नहीं सकते क्योंकि बिटवीन है तो टेन नहीं लिख सकते आप, बिटवीन का वर्ड यूज़ हो गया तो आपको टेन से आगे लिखने पड़ेंगे ट्वेल्व, ठीक है। उसके बाद फोर्टीन आ जाएगा आपका, सिक्सटीन, एटीन और ट्वेंटी और ट्वेंटी टू, ठीक है। ट्वेंटी थ्री भी नहीं आप लिख सकते। ओके, उसके बाद आ जाओ अपने लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, हमारी इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब वो कहता है कि यार अब इस तरह के क्वेश्चन भी आपको आएंगे Sets के अंदर। वो कहता है कि यार ये एक सही सेट है या नहीं है, ठीक है। मतलब ऐसा कि वो कहता है कि state state whether each of the following collection is well defined, ठीक है। अब ये वेल डिफाइंड है या नहीं है हर सेट। तो यार ए पार्ट में देखो हमने इस क्वेश्चन के आंसर सिर्फ येस और नो लिखना है, ठीक है, और रीज़न देना है। अब देखो ए पार्ट में देखो तो वो कहता है a pupil in my class who has two brother. अब ये पॉसिबल है, ठीक है, तो इसमें आप येस लिख दोगे कि हाँ यार दो ब्रदर हो सकते हैं, हो सकता है मेरी क्लास में ऐसे लड़के हो सकते हैं जिन जिनके दो भाई हों, ठीक है। अब बी पार्ट में देखो तो वो कहता है a pupil in my class who is shy. अब ये वेल डिफाइंड नहीं है, इसके आगे आप नो लिखोगे because किसी की नज़र में अगर कोई बंदा शाय है, हो सकता है अगर तीन बंदों की नज़र में वो शाय है तो बाकी दो की नज़र में वो कॉन्फिडेंट हो, ठीक है। तो ये एक वेल डिफाइंड स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। इसी तरह a TV actor who is well liked by my classmates. अब ज़रूरी नहीं है कि सारे क्लासमेट्स को ही वो टीवी एक्टर पसंद हो, तो इधर इसने ये भी वेल डिफाइंड नहीं लिखी हुई, ठीक है। उसके बाद डी पार्ट में है a dish well liked by my family member, ठीक है। अब ये भी ज़रूरी नहीं है कि एक ही डिश सारे फैमिली मेम्बर्स को पसंद हो, ठीक है, तो ये भी वेल डिफाइंड नहीं है, ठीक है। ई पार्ट में वो कहता है a text book use in my school. देखो अब ये एक वेल डिफाइंड है कि टेक्स्ट बुक मेरे स्कूल में यूज़ होती है, ये एक वेल डिफाइंड सेट है, हाँ यार टेक्स्ट बुक यूज़ हो सकती है।
उसके बाद है the most attractive actor in Hollywood, ठीक है। अब most attractive actor in Hollywood, वो देखो अगर एक बंदा उसको मोस्ट अट्रैक्टिव कह रहा है, दूसरा उसको शायद पसंद ही ना करता हो, इस वजह से ये वेल डिफाइंड नहीं है, ठीक है। तो इस तरह करके आपको स्टेटमेंट्स भी जो है ना उनका वो आइडिया लगाना पड़ता है, ठीक है। तो ये तो थे समझ लो बेसिक्स आप लोगों को समझाने के लिए, इंट्रोडक्शन था Sets का। आगे फिर मैं ज़रा थोड़े तो ढूंढूंगा इसमें डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस और उसके साथ फिर नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा। तब तक के लिए please like and subscribe my channel.